नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है टेक्नोलोजिक केडा चनल में और आज का विडियो है वो रहेगा एक और नए प्रोजेक्ट में यानि की सर्वेश सिस्टम के बारे में तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि लास्ट टाइम एक प्रोजेक्ट था कारेंटल सिस्टम वो आप लोगों ने नहीं बनाया और किसी ने भी नहीं बेजा तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि कारेंटल सिस्टम में बना लिया है जिसकी प्राइस जो है वो 300 रुपीज है और बहुत बार ये कोईली भी मुझे देखने को मिलते हैं कि लोग मुझे कहते हैं और 600 रुपय में मैं बहुत कुछ दे रहा हूँ ठीक है अगर आप लोग देखेंगे कि जो मैंने प्रोजेक्ट्स दिये हैं मेंबर्शिप में भी अगर उसकी कीमत भी अगर आप लोगों को सिर्फ प्रोजेक्ट के सोर्स कोड की भी अगर कीमत देखेंगे तो बाहर आप चैनल से लेके 8000 रुपया तक पिलेगी लेकिन मैं इसमें वीडियो टुटोरियल्स भी दे रहा हूँ इसमें आप लोगों को पूरा प्रोजेक्ट का कोड भी दे रहा हूँ उसमें मैं आप लोगों को सिर्फ .NET Core ही नहीं मैं आप लोगों को अंगूलर भी दे रहा हूँ आप लोगों को अधर टेक्नोलोजी सीकोल सर्वर के वीडियो वीडियो भी हैं तो यह मेरा मेंबर्शिप प्लान है जिसकी फीस सिर्फ 600 रुपय है लेकिन 600 रुपय में आप लोगों को पूरा सोर्स कोड मिलता है पूरा आप लोगों को प्रोजेक्ट कोड भी मिलता है तो सिर्फ 600 रुपए की यह वो membership है लेकिन मैं उसमें सिर्फ दो project दे रहा हूँ एक technology के .net core के दो project उसके बाद में वो ताकि आप लोग वो सीख सके अगर आप लोग वो ने वो सीखा है तो यह जो project मैं भी आप लोगों को बता रहा हूँ इसका demonstration करके तो यह आप लोग easily बना सकते हैं लेकिन लोगों की comment आते हैं कि यह project भी उसमें include गए तो यह possible नहीं है मैं आप लोगों को दुबार बोल देता हूँ यह possible नहीं है जिसकी जो choice है वो ले सकता है नहीं जिसको लेना है वो मत लीजिए ठीक है तो मैं बस इतना कहना जाता हूँ कि जो projects हैं वो help करते हैं ताकि मैं ऐसे projects भी design कर सकता हूँ इसमें अगर यह difficulties है तो दूसरी projects में वो देखने को मिल सकती है ठीक है तो यह मेरा membership plan है लेकिन मैं जो भी बाहर project बना रहा हूँ जैसे की car rental system है student address है और अभी देखिए student address का जो project है student attendance जो management system मैंने बनाया है वो 50 रुपए में आप लोगों को देखेंगे तो 3-4,000 रुपए आप लोगों को मिलेगी 2-3,000 तो definitely मिलेगी उसके बाद में मैंने आप लोगों को link building website का example दिया जिसकी बाहर अगर आप लोग कीमत देखेंगे तो 4-6,000 रुपए मिलेगी लेकिन मैंने आप लोगों को सिर्फ members वालों को 50 रुपए में दिया कोई भी आप लोगों को code 50 रुपए में नहीं देता है और आप लोगी बो अगर आप लोग फिर भी 50 रुपए के लिए सोचते हैं तो education point of view से आप लोग क्या सोचते हैं मुझे नहीं बता ठीक है अब बात करते हम लोग आगे कि आज का वीडियो किस पर होगा आज का वीडियो को और नहीं प्रोजेक्ट के उपर है जो है service system के बारे में कि service system आप ल जाइन कर सकते हैं बना सकते हैं सिवाए graph के क्योंकि मैंने इसमे graph present किया है और graph में आगे आपको जरू शिखाऊंगा जब jQuery को और javascript का tutorial आएगा membership के अंदर ठीक है तब अपने आप लोग graph को भी implement उसमें कर सकते लेकिन basics आप लोग सारे सारे यहाँ पर implement कर सकते हैं तो च चैसे आठ हजार रुपए मिलेगी दो से तीन हजार तो definitely मिलेगी आप लोग कहीं पर भी try कर सकते हैं ठीक है तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे और उसके बाद में हम लोगों को बहुत कुछ जो है आप लोगों को बताना भी है तो PPT भी चलते है code panel पर भी चलते हैं इसमें आप लोगों को .NET Core के उपर complete video tutorial, Dopper के उपर complete video tutorial, REST API, Angular, Entity Framework Core, MS Test Unit और ही simple video tutorial नहीं है project based है project based पर आप लोगों को complete 600 rupees में जो है मैं आप लोगों को full tutorial दे रहा हूं ठीक है और architecture है company में काम कैसे होता है अगर आप लोगों की job नहीं लगी है तो आप लोगों की dream jobs लग स सकती है सिर्फ इन tutorials के विजए से जिसकी फीस सिर्फ 600 रुपए है लेकिन आगे चलकर इसकी फीस बढ़ने वाली है दोस्तों जो लोग आज लेना चाहते हैं इस membership को वह जस्ट वीडियो की description box में जाएए वहां पर एक Google form मिलेगा उसे फिल करना है फाइनली आपका membership start हो तो अगर आप लोग पाना चाहते है अपनी dream jobs और आप लोग काम करना चाहते है company के लिए तो कैसे काम करते हैं वो भी मैं इसमें बताता हूं तो project based आप लोगों को courses मिलते हैं हर एक technology के ऊपर आप लोगों को मिलता है दो projects ठीक है जिसमें आप लोगों को बहुत कुछ सीखन करना है लेकिन आप लोगों को एक authentication system इसमें तैयार करना है जिसमें दो रोल आप लोगों के होंगी एक to admin होगा और एक customer होगा जो कि review देगा और administrator जो है वो graph कि थू जो है अपनी जो status है कि कौन से field में कितने votes आये हैं उन्हें वो check कर सकता है ठीक है अब the next one अगर हम लोग इस बात पर करें तो सबसे पहले register करेगा कोई भी जो customer होता है या कोई भी user होता है वो register करेगा ठीक है अपने account में जैसे कि मैंने यहां पर क्या किया हुआ testuser.gmail.com आपको यह design करना है simple आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोगों ने identity को use किया तो यह easily हो जाएगा उसके बा लोगों के बाद जो categories है वो है ABC, Animal, UI, O ठीक है इस type की categories आप लोगों की पास है इन में आप लोगों को देना है reviews ठीक है तो साथ ही आप लोगों को यह भी add करना है would you use our customer service in the future yes or no would you use our customer service in the future yes no or maybe ठीक है इस type का आप लोगों को देना है यह double double bar हो गया ठीक है एक बार ही आप लोगों करना है and the next one how can we improve our service उसमें आप लोगों को comment box में लिखना है अब the next one आप लोगों के पास यह आप लोगों ने fill कर दिया और उसके बात में आप लोगों के पास जब administrator इसमें login होगा तो आप लोगों की वो states check कर सकता है कि survey में सबसे जादा response जो हो किसको मिला है तो लोग यहां पर देख सकते हैं जो fields है जैसे कि survey field ए बीसी अनेमल और यूआई वह है जिसकी survey field 1,2 & 3 है तो यहां पर 1,1,1 जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है that is very satisfied survey field 1 जो है वो unsatisfied कितने हुए है और satisfied कितने हुए है very satisfied जो है यहां पर आप लोगों के पास देख रहे है कि चार लोगों ने यहां पर very satisfied का option आप लोगों के पास दिया तो यह इसका जो graph है वो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं तो यह administrator है जो survey को get कर सकता है कि कि कितने लोगों ने इसको satisfy किया है service को कितने लोगों ने नहीं किया है इसको हम लोग और भी explore कर सकते हैं लिकिन आप लोगों को बस इतना ही design जो हो करना है ठीक है यह मैं check करूं आप लोगों के next saturday को जो कि मुझे आप लोगों को show करना है जो मुझे mail पर भेज देता है उसके लिए बहुत ही अच्छा है कि वह चीजे सीख रहा है कैसे design करते हैं graphs को बनाना मैं आप लोगों को jquery के tutorials में जरूर सिखांगा ठीक है कैसे हम लोग graphs को यूज करते हैं कैसे हम लोग graphs को बनाते हैं लेकिन कल को इसकी फीज जाकर बढ़ेगी 100% बढ़ेगी तो आप जो जोइन करना चाहता है वो वीडियो की description box में जाहिए वहां पर आप लोगों को एक Google formula का उसे आप लोगों को फिल करना है